तो इंटर्नशिप के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आखिर इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कैसे करें और इंटर्नशिप क्यों ज़रूरी है, इन सब चीज़ों के बारे में हम आज बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी कोई नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो गाइस चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब भी आप कोई कॉलेज पास करते हैं या फिर आप कोई कोर्स करके निकलते हैं तो डायरेक्ट जॉब में आने से मतलब, मतलब डायरेक्ट जॉब आपको नहीं मिल पाती है, तो लोग क्या करते हैं, इंटर्नशिप की तरफ मूव ऑन कर जाते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको कुछ महीनों का या फिर एक साल का आपको इंटर्नशिप दिया जाता है, जिसमें आप काम सीखते हैं और कंपनी के लिए आप काम करते भी हैं। ऐसी कोई कंपनी नहीं होती है कि जो फ्री में बिठा के आपको सैलरी भी दे और आपसे काम भी करवाए, मतलब आपको काम भी सिखाए। तो इसमें क्या होता है कि इंटर्नशिप में आप जाके ज्वाइन करते हैं। ज्वाइन करने के बाद जो आपको फर्स्ट काम होता है कि वो आपको मतलब समझ लीजिए कि 10 दिन या 15 दिनों की ट्रे-, हल्की सी ट्रेनिंग देंगे और आपको उस जॉब में आपको डाल देंगे। कोई भी जो भी प्रोजेक्ट चल रहा होगा उनके पास, उन प्रोजेक्ट में आपको समझा दिया जाएगा कि आपको ये ये काम करना है, वो काम कैसे करना है वो आपको बता देते हैं। उसके बाद आप वो काम करने लग जाते हैं। रेगुलर बेसिस पर जो भी चीज़ें उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड होंगी वो धीरे धीरे करके आप में ऐड करते जाते हैं। जैसे कि Digital Marketing है तो आपको ऑफ पेज एक्टिविटी, आपको क्या क्या करना है, कैसे करना है, कौन सा email आईडी यूज़ करना है, कौन सा पासवर्ड यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें आपको बता दी जाती है स्टार्टिंग में और एक दो करके आपको दिखा दी जाती है कि देखो ऐसे करना है, आपको यहाँ से सर्च करना है और ये email आईडी और ये कीवर्ड और ये डिस्क्रिप्शन है, तो ये आपको करना है। तो आप वही पैटर्न फॉलो करते हैं, धीरे धीरे करके चीज़ें बढ़ाई जाती है तो आप सीखने लग जाते हैं। तो ये होता है एक इंटर्नशिप। तो इंटर्नशिप आप 3 महीने का भी कर सकते हैं, 6 महीने का भी कर सकते हैं। अब बात आती है कि आखिर इंटर्नशिप सर्च कहाँ करें, कैसे मिलेगा आपको इंटर्नशिप। देखिए, एक तो है इंटर्नशाला, जहाँ से आप जॉब मतलब कि इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंपनीज भी सर्च करती रहती हैं, क्योंकि कंपनी को ये खर्चा मतलब एक तरह से समझ लीजिए कि चाहे तो फ्री एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिल जाता है आपको और कंपनी को ज़्यादा पे भी नहीं करना पड़ता, तो थोड़ा बहुत पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये आपको इंटर्नशिप के मिल जाते हैं और आप वहाँ पे काम करते हैं। फ्री में काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस पर मैं इंडिविजुअल वीडियो बनाऊंगा, बट मेरे मानिए तो फ्री में काम मत कीजिए। कम से कम पाँच हज़ार तो ज़रूर लीजिए, क्योंकि आने जाने का कम से कम खर्चा तो निकले आपका, और साथ में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है, वो एक प्लस पॉइंट है। अब बात करते हैं आगे। देखिए, आप जब अपना रिज्यूमे बनाएं तो नौकरी डॉट कॉम या फिर टाइम्स जॉब, इंडीड, लिंक्डइन, आपको हर जगह फ्रेशर के तौर पर अपना जॉब मतलब अपना रिज्यूमे बना के, रिज्यूमे पर ऑलरेडी बना दिया है वीडियो, नहीं देखा है लिंक आई बटन पर दे रहा हूँ, जाके ज़रूर देख लीजिएगा। आपने वो बना दिया। हर जगह पर अपना प्रोफाइल अच्छे से क्रिएट क्रिएट कीजिए और 100% प्रोफाइल क्रिएट कीजिए, आपको कॉल आना स्टार्ट हो जाएगा। और हर एक इंटरव्यू पर जाके ज़रूर फेस कीजिए, होगा नहीं होगा वो बात की बात है, लेकिन जाके इंटरव्यू ज़रूर दीजिए, कहीं ना कहीं आपका बन जाएगा। तो इंटर्नशिप्स भी आप ज़रूर करके देखिए, उससे फ़ायदा आपको ये मिलेगा, आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा, जो कॉन्फिडेंस लेवल आपने लूज़ किया है तो वो कॉन्फिडेंस भी आपको आ जाएगा काम करने का। कॉर्पोरेट लाइफ में कैसे काम किया जाता है वो आपको धीरे धीरे करके आइडिया हो जाएगा। और जब आप जॉब के लिए जाएंगे फुल फ्लेज से, तो आप में एक अलग तरह का कॉन्फिडेंट आप बन के जाएंगे, जिससे कि आपके हर जॉब क्लियर हो जाएगी। तो ये, लेकिन मैं फिर से बता रहा हूँ कि हर जगह अप्लाई ज़रूर कीजिए। इसी के साथ साथ आप कोल्ड email भी कर सकते हैं, यानी कि लोगों को आप समझ लीजिए किसी कंपनी को आप टारगेट कर रहे हैं तो उनके समझ लीजिए उनके ओनर का मेल आईडी आपको मिल गया, तो आप क्या कर सकते हैं कि एक अच्छा सा सब्जेक्ट लाइन ज़रूर लिख दीजिए। अब समझ लीजिए कि मैं अगर लिख रहा हूँ और उसमें सब्जेक्ट लाइन में मैंने ये लिख दिया email में कि I am looking for internship, ठीक है, तो मैं उस मेल को डिलीट कर दूंगा। बट अगर मैंने उस कंपनी में अप्लाई करते समय लिख दिया कि three problems in your SEO, और या फिर लिख दिया मैंने कि seven mistakes on your website, ठीक है, तो क्या करेगा बंदा, क्लिक करके ज़रूर देखेगा। या फिर मैंने लिख दिया कि सोशल मीडिया हैज़ कुछ भी, like you have three problems, ठीक है, your ads have three problem, Google ads have three problem, your your landing page have these problems, ऐसा करके मैंने कुछ भी ना सब्जेक्ट लाइन लिख दिया, तो बंदा ना जो ओनर होगा वो ज़रूर उसे क्लिक करेगा, और क्लिक करेगा तो वो नीचे आएगा। तो जो भी उनके छोटे मोटे प्रॉब्लम्स हैं उसे बुलेट पॉइंट करके आप वहाँ लिख सकते हैं और फिर आप इंटर्नशिप की बातें कर सकते हैं कि मुझे इंटर्नशिप चाहिए, और ये चीज़ें आप आगे लेके चल सकते हैं। देखिए, अगर इंटर्नशिप में आप एक चीज़ और बता दूं, अगर आप ब्लैंक फेस लेके जाएंगे कि आपको बिल्कुल भी नहीं आता है तो कंपनी वाले आपको हायर नहीं करेंगे, बात समझिए। अगर आप वहाँ जाते हैं तो समझ लीजिए एसईओ के लिए ही गए, तो एसईओ के बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ के समझ के चीज़ें उनको बताइए। ऐसा ना हो कि आप बिल्कुल ऐसा ऐसा जाएंगे कि मेरे को बिल्कुल कुछ नहीं आता है, आप ही को बताना है मेरे को सब कुछ, तो कंपनी ऐसे आपको हायर नहीं करेगी। पढ़ाई लिखाई करके तब जाके इंटर्नशिप के लिए आप अप्लाई कीजिए, तो आपका ज़रूर हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना रखते हैं और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।